हेलो एवरीवन, मैं हूँ सचिन और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल में, जहाँ हम सीख रहे हैं पाइथन। और पाइथन के आज के इस क्लास में भी हम लोग एक प्रोग्राम देखने वाले हैं। और इस प्रोग्राम में हम लोग क्या करने वाले हैं कि यूजर से हम लोग एक नंबर लेंगे और उस नंबर का factorial निकाल के हम लोग को डिस्प्ले करवाना है, है ना। अब रहा सवाल कि factorial क्या होता है, तो उसके लिए देखिए मैंने यहाँ पे लिख के रखा है। जैसे मान लीजिए आपको फाइव का factorial निकालना है तो क्या करना पड़ता है, five into four into three into two into one, और ये सब का प्रोडक्ट जो निकल के आएगा वो factorial होता है। अब देखिए यहाँ पे अगर नहीं समझ में आया होगा तो मैं आपको और एक तो इधर दिखा देता हूँ। जैसे कि सेवन है तो क्या होगा, नंबर घटते हुए जाएगा। जैसे सात को हम लोग को गुना करना पड़ेगा किसके साथ में, सेवन को हम लोग मल्टीप्लाई करेंगे सिक्स के साथ में, फिर ये आएगा फाइव, फिर आएगा थ्री, फिर आएगा फोर, थ्री सॉरी फाइव के बाद फोर आएगा, उसके बाद फिर थ्री आएगा, और उसके बाद फिर टू आएगा, और उसके बाद फिर वन आएगा। बात समझ में आ रहा है? ठीक है, मतलब नंबर घटते हुए कहाँ तक जाएगा, वन तक जाएगा। इस, इसका प्रोडक्ट जो निकलेगा वो factorial कहलाएगा। ठीक है, और इसका सिंबल देखिए यहाँ पे इस प्रकार से लिखा हुआ रहता है। जब भी इस प्रकार से लिखा हुआ रहेगा दैट मीन्स ये factorial निकालने के लिए कहा जा रहा है। ठीक है, अब प्रोग्राम बनाएंगे कैसे, तो सबसे पहले तो एक नंबर चाहिए हम लोगों को, ठीक है ना। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ एक वेरिएबल, नम नाम का वेरिएबल लेते हैं, और यूजर से चाहिए और इंटीजर में वो नंबर चाहिए तो आईएनटी हम लोग यूज कर रहे हैं। यूजर से चाहिए तो उसके लिए हम लोग इनपुट फंक्शन का यूज कर रहे हैं, और इसके अंदर में हम लोग यूजर को एक मैसेज डिस्प्ले करवाना चाहते हैं तो मैं यहाँ लिख देता हूँ सिंपल इंटर द नंबर, और उसके बाद में फिर हम लोग आ जाते हैं नीचे। अब हम लोग क्या करने वाले हैं, यहाँ पे मैं एक वेरिएबल ले रहा हूँ आई नाम का, और इसका वैल्यू मैं दे देता हूँ वन, क्योंकि हम लोग वाइल लूप यूज करने वाले हैं। तो ये इनिशियल स्टार्टिंग पोजीशन होगा हमारा वाइल लूप का, है ना। उसके बाद एफ, ये factorial निकालने के लिए इसका वैल्यू स्टार्टिंग हम लोग वन ले लेते हैं, ठीक है। उसके बाद में फिर हम लोग यहाँ लिखते हैं वाइल, और देन यहाँ पे हम लोग लिखते हैं आई, और यहाँ पे कंडीशन दे देते हैं कि आई जो होगा वो नंबर के बराबर होगा या नंबर से छोटा होगा तभी लूप होगा, अदरवाइज लूप नहीं होगा। और उसके बाद यहाँ पे क्या करते हैं, f equal to f, f into i कर देंगे, और उसके बाद में फिर नीचे में ये लूप चलता रहे इसीलिए यहाँ पे हम लोग आई को भी इंक्रीमेंट कराना पड़ेगा, तो यहाँ पे हम लोग लिख देंगे i equal to i plus one. और उसके बाद में अगर हम लोग यहाँ पे प्रिंट लिखते हैं और उसके बाद मैं यहाँ पे f को प्रिंट करता हूँ तो देखिए factorial निकल जाएगा, है ना। यहाँ पे मैं रन करता हूँ एक बार, यहाँ पे देखिए जैसे मैं यहाँ पे फाइव लिखूँगा और इंटर मारूँगा तो ये मुझको 120 यहाँ पे दे रहा है। That means क्या हो रहा है कि factorial वाला प्रोग्राम हम लोग का बन गया है। अब इसको और अच्छी तरीका से हम लोग समझेंगे ये काम कैसे कर रहा है। देखिए यहाँ पे यूजर से हम लोग क्या वैल्यू लिए, फाइव लिए, ठीक है। अब यहाँ पे जो कंडीशन था, ठीक है, फर्स्ट टाइम यहाँ पे चेक कर रहा था तो कंडीशन कुछ इस प्रकार से बना कि फाइव जो है वो फाइव के बराबर, सॉरी फाइव नहीं, आई का वैल्यू ना आई इक्वल टू वन है, तो वन जो है वो आपका फाइव से छोटा या फाइव के बराबर है या नहीं, तो ये क्या देगा, ट्रू देगा। अब ये अगर ट्रू हो जाता है, ठीक है, मतलब कंडीशन सेटिस्फाई हो जाता है, तो अंदर का कोड क्या होता है, एग्जीक्यूट होता है। तो अंदर का जो कोड एग्जीक्यूट हुआ तो f का वैल्यू क्या हो जाएगा, देखिए f is equal to f into I, f का वैल्यू क्या है, वन है, आई का वैल्यू क्या है, वन है, तो ओवरऑल f का वैल्यू क्या निकल जाएगा, वन निकल जाएगा। और उसके बाद आई जो होगा वो क्या होगा, यहाँ पे इंक्रीमेंट हो जाएगा, i equal to i equal to i plus one, that means I plus one मतलब यहाँ पे आई का वैल्यू क्या था, वन था, तो वन प्लस वन क्या मिल जाएगा, आई का वैल्यू क्या बन जा रहा है यहाँ पे, टू बन जा रहा है, ठीक है। अब फिर से यहाँ पे कंडीशन चेक होगा सेकंड टाइम, ठीक है, यहाँ पे मैं हैश दे देता हूँ। सेकंड टाइम क्या चेक करेगा कि टू जो है वो less than equal to five है या नहीं है, तो भैया ये है, मतलब कि ट्रू होगा, मतलब अंदर का कोड जो होगा एग्जीक्यूट होगा। तो अब सेकेंड टाइम क्या होगा यहाँ पे देखिए, अब f का वैल्यू क्या बन जाएगा, f equal to f into I, तो f का वैल्यू क्या था, वन ही था, और i का वैल्यू क्या है, i का वैल्यू जो है वो है आपका अभी टू है। तो इस प्रकार से अभी i का वैल्यू, f का वैल्यू ओवरऑल वैल्यू क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। और फिर यहाँ पे i equal to i plus one, i equal to i plus one, तो i का वैल्यू टू है और फिर प्लस वन हो जाएगा, तो ओवरऑल i का वैल्यू क्या हो गया, थ्री हो गया। अब फिर से देखिए यहाँ पे चेक होगा, थर्ड टाइम जो हमारा लूप हो रहा है, तो यहाँ पे क्या चेक होगा, थ्री जो है वो आपका less than equal to five है या नहीं है, तो ये भी ट्रू है भैया, ये तो सही बात है ना कि तीन जो होता है वो पाँच से छोटा होता है, ठीक है। अब अंदर फिर ये वाला एग्जीक्यूट होगा लाइन ऑफ कोड, तो अब ये लाइन ऑफ कोड में क्या होगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा, f equal to है ना, f into I, what is the value of f, देखिए सेकेंड टाइम में f का वैल्यू क्या हो गया था, ये हो गया था टू, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा टू मल्टीप्लाई विथ, किसके साथ मल्टीप्लाई होगा, वैल्यू ऑफ आई के साथ में, तो वैल्यू ऑफ आई अभी कितना है एट प्रेजेंट थ्री है, विच इज इक्वल टू कितना मिल जाएगा हम लोगों को, सिक्स मिल जाएगा। उसके बाद फिर यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे एफ़ सॉरी आई का वैल्यू क्या हो जाएगा? I equal to I plus one what is the value of I three है अभी, है ना? प्लस वन तो कितना मिल जा रहा है हम लोग को? यहाँ पे फोर मिल जा रहा है। अब फिर से यहाँ पे थर्ड टाइम फिर चेक होगा, यहाँ पे। तो अब यहाँ पे क्या चेक होगा कि four is less than equal to five और नॉट तो यस ट्रू होगा। तो फिर ये अंदर, ये नीचे वाला लाइन एग्जीक्यूट होगा। अब ये लाइन जब एग्जीक्यूट होगा तो यहाँ एफ़ का वैल्यू क्या हो जाएगा? F equal to F equal to F F into I what is the value of F six है। और इसको मल्टीप्लाई करेंगे what is the value of I four के साथ में तो क्या मिलेगा हम लोगों को? मिलेगा यहाँ पे ट्वेंटी फोर तो एफ़ का वैल्यू क्या हो गया? ट्वेंटी फोर हो गया। उसके बाद में फिर यहाँ पे अब यहाँ पे आई का वैल्यू क्या हो जाएगा? I equal to I plus one what is the value of I four इसमें हम लोग वन प्लस कर देंगे तो इक्वल टू क्या हो जा रहा है? फाइव अब फिर से यहाँ पे चेक करेगा कंडीशन हम लोग का सेटिस्फाई हो रहा है कि नहीं? तो यहाँ पे five less than equal to five five is equal to five मतलब क्या मिलेगा हम लोग को? ट्रू मिलेगा। अब यहाँ पे एफ़ का वैल्यू क्या हो जाएगा? F equal to what is the present value of f? 24 which is multiply with present value of i, what is the present value of i? 5 तो यहाँ पे आ जाएगा आपका 5 और उसके बाद में आप 24 को 5 के साथ में अगर मल्टीप्लाई कर देंगे तो हम लोगों को 120 मिलेगा। अब यहाँ पे क्या हो रहा है? अब यहाँ पे फिर से इंक्रीमेंट होगा। I equal to i plus one that means five plus one five plus one तो इक्वल टू क्या हो जा रहा है? आई का वैल्यू सिक्स हो जा रहा है। अब यहाँ पे जब लूप होने जाएगा तो यहाँ पे चेक करेगा कंडीशन तो अब क्या हो जा रहा है? Six is less than equal to five ये सही नहीं है तो अब क्या हो जाएगा? यहाँ पे हम लोग को मिल जाएगा फॉल्स तो यह लूप हमारा स्टॉप हो जाएगा और जो एफ़ का वैल्यू है यहाँ पे वैल्यू वो प्रिंट करेगा वन वन ट्वेंटी प्रिंट हो जाएगा, ठीक है? और अगर आप इस तरह से दिखाना चाहते हैं कि पूरा ये लाइन जो है इस तरह से आप दिखाना चाहते हैं तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको? यहाँ पे थोड़ा से आप लिख दीजिए, जैसे कि ऊपर में यहाँ पे मैं लिख देता हूँ प्रिंट प्रोग्राम हमारा जो आउटपुट आएगा वो थोड़ा दिखेगा अच्छा। प्रोग्राम तो समझना ज़रूरी होता है, बट यहाँ पे अगर डिस्प्ले भी करवाना चाहते हैं तो मैं दिखा देता हूँ। यहाँ पे हम लोग factorial लिख देते हैं और factorial ऑफ़ ऑफ़ फिर यहाँ पे हम लोग प्लेस होल्डर दे देते हैं और उसके बाद में डॉट फॉर्मेट और उसके बाद ब्रैकेट ओपन क्लोज, यहाँ पे नंबर प्लेस होल्डर में नंबर डिस्प्ले करवाना चाहते हैं तो यहाँ पे हम लोग नम नाम का वेरिएबल दे दिए, जो भी नंबर यूज़र देगा वो यहाँ पे आएगा factorial of five six seven eight nine ten जो भी नंबर यूज़र देगा। उसके बाद में फिर यहाँ पे मैं लिख देता हूँ प्रिंट और उसके बाद में फिर यहाँ पे ब्रैकेट और then यहाँ पे मैं देता हूँ नंबर नम नाम का वेरिएबल और उसके बाद एंड इक्वल टू और यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं factorial का साइन दे देते हैं ऐसे करके, और साथ ही साथ यहाँ पे मैं इक्वल टू का भी साइन दे देता हूँ ऐसे, ठीक है? और उसके बाद में यहाँ पे भी हम लोग एक चीज़ करने वाले हैं, जैसे कि यहाँ तो factorial निकल रहा हमारा। factorial निकलने के बाद मैं यहाँ पे कंडीशन दे दूँगा if num minus i plus one ठीक है? यहाँ पे देखिए num minus i plus one अगर ये ग्रेटर देन रहेगा वन से, ठीक है? अगर ये ग्रेटर देन रहेगा वन से तो हम लोग यहाँ पे प्रिंट कराएँगे print num minus i plus one और फिर कॉमा उसके बाद यहाँ पे हम लोग एंड दे देंगे और इक्वल टू और उसके बाद में यहाँ पे हम लोग इंटू का साइन दिला देंगे यहाँ पे, ठीक है? उस, या फिर अगर ऐसा नहीं होता है तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे? एल्स और उसके बाद फिर यहाँ पे हम लोग क्या कर देंगे? प्रिंट और फिर ब्रैकेट और देन यहाँ पे हम लोग लिख देंगे num minus i plus one comma और यहाँ पे हम लोग दे देंगे एंड इक्वल टू और उसके बाद में यहाँ पे is equal to sign. देखिए ये क्यों कर रहा हूँ मैं, जैसे हम लोग को क्या चाहिए, ये वाला चीज चाहिए पहले, मतलब इस तरह से प्रिंट करवाना है, तो वो किससे आ जाएगा, वो ये वाला लाइन से आ जाएगा। देखिए ठीक है, ये वाला लाइन से यहाँ तक आ जाएगा, इक्वल टू तक आ जाएगा। उसके बाद हम लोगों को फाइव चाहिए, तो वो कहाँ से मिलेगा हम लोगों को। देखिए यहाँ पे हम लोग क्या बोले कि अगर वन से ग्रेटर होगा तो ये प्रिंट होगा। तो देखिए नम का वैल्यू जो मिलेगा हम लोगों को ना, नम का वैल्यू फाइव होगा। फाइव से हम लोग क्या कर रहे हैं, आई का वैल्यू वन था माइनस करवा के फिर हम लोग वन ऐड करवा दे रहे हैं, ठीक है, प्लस ये कैंसिल हो जाएगा तो फाइव मिल जाएगा यहाँ से। फिर ये मल्टीप्लाई होगा फोर थ्री, सबके साथ हम लोगों को क्या मिलेगा, एक्स मिलेगा। मगर वन के बाद हम लोग को क्या चाहिए, is equal to sign चाहिए। वन के बाद क्या चाहिए, is equal to sign. तो इसीलिए जब वन आएगा तो ये इफ़ वाला कोड रन नहीं होगा, एल्स वाला कोड रन होगा, और वन के बाद क्या होगा, is equal to sign होगा, आएगा, और इस प्रकार से आउटपुट हम लोग को मिलेगा। देखिए मैं आपको रन करके यहाँ दिखाता हूँ। इसको हम लोग यहाँ पे रन करते हैं। यहाँ पे कहीं पे प्रॉब्लम है, हाँ ये चीज़ टू, यहाँ पे देखिए सेमी कॉलन देना था तो मैं कर्ली ब्रैकेट दे दिया हूँ, ठीक है। अभी एक बार हम लोग यहाँ पे फिर से एक बार रन करते हैं।
और यहाँ पे देखिए अभी अगर मैं फाइव लिखता हूँ तो देखिए इस प्रकार से यहाँ पे आपका डिस्प्ले हो रहा है। तो इसको डिस्प्ले इस तरह से करवाना था मुझे, इसीलिए मैंने वहाँ पे इफ़ और एल्स का यूज़ किया है। ठीक है, अगर आपको मेरा ये प्रोग्राम अच्छा लगा हो, समझ में आया हो तो मेरे इस वीडियो को लाइक करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।